नमस्कार दोस्तों, जेपीएससी के द्वारा तीन तीन नया नोटिस जारी किया गया है और तीनों नोटिस आपके लिए बेहद ही ज़रूरी है, तो आप लोग वीडियो पर कंप्लीट बने रहिए और तीनों नोटिस को देखिए। जी हाँ दोस्तों, एग्जाम से पहले आप लोग इस वीडियो को एक बार ज़रूर से ज़रूर देख लीजिएगा। चलिए आपको पहले नोटिस की ओर लेके चलते हैं, उससे पहले फटाफट से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए नोटिस पे चलते हैं। तो दोस्तों ये है आपका पहला नोटिस और इसमें क्या बोला गया है ध्यान दीजिए। झारखंड लोक सेवा आयोग यानी कि जेपीएससी सभी परीक्षार्थियों को सूचित किया जाता है कि विज्ञापन संख्या एक दो हज़ार चौबीस द्वारा विज्ञापित झारखंड संयुक्त सैनिक सेवा प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा 2023 पूर्व निर्धारित तिथि एवं समय के अनुरूप ही दिनांक 17/3/2024 को आयोजित की जाएगी। दोस्तों एक चीज़ तो आपका क्लियर हो गया, आपका जो एग्जाम होगा ये 17 मार्च को कंफर्म है, ठीक है, 17 मार्च को आपका कंफर्म है, इसका एग्जाम होने वाला है। थोड़ा सा आगे क्या बोला है, चलिए थोड़ा सा आगे। परीक्षा के संदर्भ में किसी प्रकार के अफवाह, यानी कि दोस्तों अगर अफवाह ऐसी सूचना अगर मिलती है तो इससे आपको दूर रहना है, उसी को लेकर यहाँ पे बोला है। अब चलिए दूसरा नोटिस की ओर चलते हैं, थोड़ा सा नीचे चलेंगे तो यहाँ पे दूसरा नोटिस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे क्या बोला है, झारखंड लोक सेवा आयोग रांची प्रेस विज्ञापित। क्या बोला है, परीक्षा केंद्रों पर परीक्षार्थियों से क्या अपेक्षित है या उनके लिए क्या प्रतिबंधित है, इस संदर्भ में मार्गदर्शन निम्नवत है। यानी कि दोस्तों आपको क्या लेके जाना है और क्या नहीं लेके जाना है, इसको लेकर यहाँ पे जरा सा ध्यान दीजिए। सबसे पहले तो आपको बता दूं दोस्तों, यहाँ पे देख लीजिए एडमिट कार्ड एवं अटेंडेंस सीट आवश्यक साथ लाए, ठीक है दोस्तों, ये आपको लेके जाना है। एडमिट कार्ड तो जरूरी है, ये तो लेके ही जाना है, ठीक है। तो ये हो गया क्लियर। उसके बाद दोस्तों आपको क्या नहीं लेके जाना है, तो कॉपी, किताबें या notes, mobile phones, Bluetooth device, electronics घड़ी, कैलकुलेटर, पेजर, चिप या कंप्यूटर को प्रभावित करने वाला कोई उपकरण लाना वर्जित है। मेरे भाई आपका क्लियर हो गया, आपको ये सारे चीज़ नहीं लेके जाना है, ठीक है। यहाँ पे आपको क्लियर कर दिया है, आपको ओनली फॉर एडमिट कार्ड एवं अटेंडेंस सीट आवश्यक लाना है, बाकी ये सब चीज़ें आपको नहीं लेके जाना है। चलिए दूसरा आपको क्या बोला है, यहाँ पे आपको बोल दिया है कि दो रंगीन पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स आपको लेके जाना है। उसके साथ साथ बोला है दो अतिरिक्त फोटोग्राफ्स अवश्य साथ लाए, ठीक है, ये आपको क्लियर कर दिया है। फिर यहाँ पे बोला है O M R answer sheet के सीमांकित क्षेत्र, ठीक है, सीमांकित क्षेत्र के बाहर किसी भी प्रकार का लिखावट चिन्हित करना वर्जित है। दोस्तों ये भी यहाँ पे आपको बोल दिया है, ये सब चीज़ें आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। आगे चलिए यहाँ पे क्या बोला है, नीला काला बॉल पॉइंट पेन यानी कि ओ एम आर आंसर शीट में बबल भरने के लिए प्रयोग करेंगे। दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ आपको क्लियर कर दिया, नीला काला पेन आपका चलेगा, ठीक है। उसके बाद बोला है यहाँ पे देख लीजिए, अन्य रंग के बॉल पॉइंट पेन एवं पेंसिल का प्रयोग वर्जित है, यानी कि दोस्तों एक्स्ट्रा आपको अलग कलर का नहीं लेके जाना है, ठीक है। जो चीज़ आपको बोला गया है उसी चीज़ का आप लोग प्रयोग कीजिएगा, नहीं तो फिर आपका गलती हो जाएगा मेरे भाई, ठीक है। और यहाँ पे आप लोग ध्यानपूर्वक देख लीजिए। फिर आगे चलिए, यहाँ पे क्या बोला है, एक फोटो युक्त पहचान पत्र यथा Aadhaar card, PAN card, driving licence, passport, मतदाता पहचान पत्र इत्यादि मूल रूप में अवश्य साथ रखें। यानी कि दोस्तों एक पहचान पत्र के रूप में कुछ भी डॉक्यूमेंट्स आप लेके जा सकते हो, आधार कार्ड हो, पैन कार्ड हो, ड्राइविंग लाइसेंस हो, ठीक है, पासपोर्ट हो या मतदाता पहचान पत्र हो, कुछ भी हो आपको लेके जाना है एक, ठीक है। उसके बाद आपको क्या बोला है यहाँ पे, बैग, फूड आइटम, वाटर बोतल परीक्षा केंद्र में लाना वर्जित है। ये भी यहाँ पे आपको क्लियर कर दिया है कि ये सब चीज़ें आपको नहीं लाना है, ठीक है। देख लीजिएगा दोस्तों। अब आपका जो तीसरा नोटिस है, चलिए तीसरा नोटिस की ओर चलते हैं। उससे पहले फटाफट से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए तीसरा नोटिस पे। तो दोस्तों ये है आपका तीसरा नोटिस और इसमें क्या बोला गया है आप लोग देख लीजिए। यहाँ पे बोला है झारखंड लोक सेवा आयोग, सर्कुलर रोड, रांची, ठीक है, प्रेस विज्ञापित। थोड़ा सा नीचे चलेंगे तो यहाँ पे बोला है झारखंड संयुक्त सैनिक सेवा प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा 2023 विज्ञापन संख्या दे दिया है। हेतु जिला पूर्वी सिंहभूम में आवंटित निम्न परीक्षा केंद्र को संशोधित किया गया है। यानी कि दोस्तों आपका जो एग्जाम सेंटर है उसमें संशोधन हो चुका है, ठीक है। अब आप लोग ध्यान दीजिए यहाँ पे क्या है, पूर्व में आवंटित परीक्षा केंद्र, यहाँ पे एक सेंटर था दोस्तों, देख, देख लीजिए वारेडी हाई स्कूल, ठीक है, और यहाँ पे दे दिया है वारेडी जमशेदपुर ईस्ट सिंहभूम झारखंड पिन कोड दे दिया है। अब आप, अब आपका क्या हो गया सेंटर, देख लीजिए सेंटर कोड दे दिया यहाँ पे। उसके बाद बोला है ए बी एम कॉलेज, ठीक है, गोलमोरी जमशेदपुर पिन कोड दे दिया है, यहाँ पे अब आपका सेंटर हो गया है। इसी प्रकार से यहाँ पे एक दो हो गया, फिर आपका यहाँ पे एक दो तीन चार चार पाँच, फिर से यहाँ पे पाँच सेंटर्स है, आप लोग देख लीजिएगा यहाँ पे आपका बदल के ये सेंटर्स रखा गया है, ठीक है। फिर आगे चलिए, यहाँ पे क्या बोला है, सभी अभ्यर्थियों को उनके ईमेल आईडी में एडमिट कार्ड के साथ अटेंडेंस शीट भेज दी गई है। मेरे भाई अगर आपको अभी तक नहीं मालूम है तो आपको मैं क्लियर कर देना चाहता हूं कि आपका जो एडमिट कार्ड है वो ईमेल आईडी के माध्यम से भेजा जा रहा है, ठीक है। और वही चीज़ यहाँ पे भी बोला है कि ईमेल आईडी के साथ अटेंडेंस शीट भेज दी गई है, ठीक है। और एक चीज़ आपको बता दूं कि ईमेल आईडी जो आप फॉर्म भरते टाइम डाले हो उसी में आपको भेजा गया है, उस उसी पे आपको चेक करना है। इसीलिए हम आपको पहले ही बोलते हैं कि आप जब फॉर्म को भरते हो उसी टाइम पे आपको ध्यान देना चाहिए कि आपका जो फ्रेश ईमेल आईडी है जो आप यूज करते हो उसी ईमेल आईडी को देना भी चाहिए, ठीक है। हम आपको बार-बार बोलते हैं। तो वही चीज़ यहाँ पे भी बोला गया है कि आपका जो ईमेल आईडी है वहाँ पे भेजा गया है एडमिट कार्ड और अटेंडेंस शीट। फिर आगे देख लीजिए, अभ्यर्थी आयोग के वेबसाइट से भी एडमिट कार्ड के साथ अटेंडेंस शीट डाउनलोड कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ तो क्लियर किया है कि आपको ईमेल के माध्यम से भेजा जा रहा, लेकिन अभ्यर्थी आयोग के वेबसाइट से भी एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं और अटेंडेंस शीट डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे भी क्लियर कर दिया है, ठीक है। यानी कि दो प्रोसेस आपका हो गया दोस्तों, ठीक है। एक प्रोसेस है ईमेल ईमेल आईडी के मेथड से आपको भेजा जा रहा है और दूसरा आप आयोग के ऑफिशियल वेबसाइट से भी जाके आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। फिर आगे देख लीजिए यहाँ पे क्या बोला है, यह प्रेस विज्ञापित आयोग के website W W dot J P S C dot government dot in पर उपलब्ध है। यानी कि दोस्तों आपका जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो यहाँ पे क्लियर कर दिया है W W dot J P S C dot government dot in, ठीक है। तो ये तीन नोटिस आपके लिए बेहद ही ज़रूरी है जो कि आप लोग देख लीजिए, ठीक है। और ये तीनों नोटिस हम आपको सेंड कर देंगे क्योंकि दोस्तों यहाँ पे जो एग्जाम सेंटर से यहाँ पे बदलाव हुआ है और आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा एग्जाम सेंटर आप कहाँ पे है ये भी यहाँ पे क्लियर कर दिया है, ठीक है। तो इसको आपको देख लेना है और बाकी जो वहाँ पे दो नोटिस दिखाई दोस्तों, दोनों नोटिस को आपको देख लेना है क्या, क्योंकि आपको क्या-क्या दस्तावेज लेके जाना है उसको लेकर भी क्लियर कर दिए हैं। वहाँ पे बहुत सारी चीज़ों को वर्जित किया गया है कि आपको वो नहीं लेके जाना है, तो उन सभी चीज़ों को नहीं लेके जाइए दोस्तों, ठीक है। आप बिल्कुल ही अच्छे से जाइए और बिंदास आप लोग तैयारी करके जाइए। और आपका तो कंफर्म हो गया कि सत्रह मार्च को एग्ज़ाम होने वाला है। बाकी अफवाहों से आपको बचना है, ठीक है। बहुत सारे मिलेंगे जो जो अफवाहें फैलाएंगे, लेकिन आपको इससे बचना है। और सत्रह मार्च को आप लोग बिंदास जाके एग्ज़ाम दे के आइए, ठीक है। और अच्छे से एग्ज़ाम दीजिए दोस्तों। और बाकी जो JSSC सीजीएल वाले जो बच्चे हैं वो भी तैयारी पे लग जाइए, क्योंकि जेएसएससी सीजीएल का भी अभी मांग उठ रहा है। जो राजभवन के समक्ष धरना पर बैठे अभ्यर्थी हैं, उन्होंने चेतावनी दी है कि जो आचार संहिता है उससे पहले एग्ज़ाम डेट जारी कर दे और जल्द से जल्द इसका भी एग्ज़ाम लिया जाए, क्योंकि उन्होंने कहा कि जब जेपीएससी एक महीने के अंदर एग्ज़ाम डेट फाइनल कर रही है तो फिर जेएसएससी क्यों नहीं। जी हाँ दोस्तों, और ये सभी आप लोग देख लीजिए जेएसएससी का तो लगभग लगभग दोस्तों अट्ठाईस है ना, आपका अट्ठाईस जनवरी को एग्ज़ाम हुआ था, अट्ठाईस जनवरी, फिर फरवरी पार हो गया, मार्च आने आ गया, मार्च का भी अभी सोलह मार्च हो गया, फिर अभी इतना दिन होने के बावजूद भी बावजूद भी जेएसएससी सीजीएल का अभी तक कुछ नहीं है। तो अभी अभ्यर्थी धरने पर बैठे हैं, उन्होंने कहा है अगर नहीं जारी करता है मतलब एग्ज़ाम डेट तो फिर सीएम आवास का घेराव भी किया जाएगा। तो दोस्तों जैसे कुछ इन्फॉर्मेशन मिलेगा तो मैं आप लोगों तक शेयर कर दूंगा। इसके लिए अगर आप लोग अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल पर नहीं हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।